नमस्कार, मैं हूं राहुल तिवारी और लेकर आया हूं आपके लिए क्रिकेट जगत की कुछ बड़ी खबरें। चलिए एक नजर डालते हैं ऐसी खबर पर जो क्रिकेट आईपीएल 2020 की कल के मैच की सबसे यादगार लम्हों को खरोंचते हुए एक ऐतिहासिक डायरी में नोट होने लगा है। चलिए बात करते हैं KLराहुल की, जिन्होंने एक ऐतिहासिक शतक बनाया और ऐसा शतक बनाने से उनका नाम और उनके द्वारा कई रिकॉर्डों को तोड़ दिया गया। ऐसे रिकॉर्ड जो सचिन तेंदुलकर द्वारा भी बनाए गए थे, उनको भी उन्होंने ध्वस्त कर दिया है। विपक्ष में पंजाब के किंग्स इलेवन पंजाब के विपक्ष में एक ऐसी टीम थी जो रिकॉर्ड टॉप की जो टीमें होती हैं, विराट उनके उनमें पायदान बनाती है, टॉप की नंबर वन नंबर टू, कई बार आईपीएल भी जीत चुकी है। रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की बात कर रहे हैं हम। Virat Kohli जिसके कप्तान है, Virat Kohli के बारे में सब अच्छी तरह जानते हैं कि किस तरह से उन्होंने अब तक अपने क्रिकेट का जो उनका करियर है, कि, किस तरह का उनका खेल रहा है, कितने रिकॉर्ड बना चुके हैं, भारत के कप्तान भी है वो। तो आईपीएल में पंज-, किंग्स इलेवन पंजाब की ओर से KLराहुल ने एक ऐसा शतक बनाया जिसमें रॉयल चैलेंजर बैंगलोर बहुत बड़े अंतर से हार गई। खैर बात करते हैं अब KLराहुल की। KLराहुल एक क्लासिक बल्लेबाज हैं, नैसर्गिक प्रतिभा के धनी भी हैं। उनके खेल की तारीफ बड़े-बड़े क्रिकेटर, बड़े-बड़े दिग्गज बल्लेबाज करते हैं। गुरुवार को उन्होंने रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के खिलाफ शानदार शतक बनाया, जिसकी बात मैंने अभी आपसे की थी। KLराहुल ने इंडियन प्रीमियर लीग 2020 का पहला शानदार शतक बनाया है। ये अब तक कोई भी बल्लेबाज ऐसा नहीं हो पाया है जिसने पहला शतक या कोई रिकॉर्ड बनाया हो। खैर अभी तो फीका ही चल रहा है ये आईपीएल। KLराहुल ने कल के मैच में इसमें चार चांद लगा दिए। बात करते हैं इस कप्तान की, तो इस कप्तान ने रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के खिलाफ 132 रन बनाए। राहुल ने इस दौरान कई बड़े रिकॉर्ड भी तोड़े। राहुल अपनी पारी के दौरान इंडियन प्रीमियर लीग के सबसे तेज 2000 रन पूरे करने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बने हैं। राहुल ने सिर्फ 60 पारियों में यह उपलब्धि हासिल की है। उन्होंने सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया। तेंदुलकर ने तिरसठ पारियों में 2000 आईपीएल रन बन पूरे किए थे। कुल मिलाकर देखें तो ये रिकॉर्ड अब तक क्रिस गेल के नाम पर था, जिन्होंने 48 पारियों में ही आईपीएल के 2000 रन पूरे कर लिए थे। रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के कप्तान KLराहुल को इस पारी की शुरुआत से पहले सिर्फ 2 रन ही चाहिए थे। सबसे ज़्यादा स्कोर बनाने वाले भारतीय राहुल ने उनहत्तर गेंदों में 132 रन बनाए। अपनी पारी के दौरान उन्होंने चौदह चौके, सात छक्के जड़े थे। अपनी पारी के दम पर उन्होंने आईपीएल में किसी भारतीय बल्लेबाज द्वारा बनाए गए सर्वश्रेष्ठ निजी स्कोर के रिकॉर्ड को भी पीछे छोड़ दिया है। इससे पहले ऋषभ पंत के नाम पर यह रिकॉर्ड था जिन्होंने 128 रनों की पारी खेली थी। इस मैच में किंग्स इलेवन पंजाब को पहले बल्लेबाजी का न्योता मिला, जिसमें राहुल की पारी की मदद से पंजाब ने 20 ओवर में तीन विकेट पर 206 रन बनाए थे। जवाब में पंजाब की टीम सिर्फ 109 रन पर ही ऑल आउट हो गई थी। राहुल को अपनी बल्लेबाजी के दौरान दो जीवनदायिनी मिली थी, पहला चौरासी और दूसरा उनासी रन के स्कोर पर, और दोनों ही कैच, ये जो इंटरेस्टिंग बात है, दोनों ही कैच Virat Kohli द्वारा छूट छोड़े गए थे। बेंगलोर की टीम को पहले मैच में सनराइजर्स के खिलाफ 10 रन से जीत मिली थी। वहीं किंग्स इलेवन की टीम सुपर ओवर में दिल्ली कैपिटल्स से हार गई थी। आईपीएल की शुरुआत अभी हुई ही है, इसने कई रिकॉर्ड बनाने शुरू कर दिए हैं, जैसे अभी हमने आपको बताया। अभी आईपीएल शुरू हुआ है, आप इसके साथ जुड़े रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारी खबरों को देखते रहिए और आईपीएल की नई अपडेट, अंदरूनी बातें जानने के लिए हमारे अर्थ प्रकाश ग्रुप के साथ जुड़े रहिए। हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पर लाइक कीजिए और ट्विटर, इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए। अब मैं आपसे अलविदा लेता हूं, तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलूंगा।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।